हेलो एवरीवन, वेलकम टू सरूप क्लासेज यूटूब चैनल, आज हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं सामल्टैनेस एक्यूलिबरियम, जिसमें हम पढ़ेंगे कि कुछ एक्यूलिबरियम जब साथ में चलती हैं, उनमें कुछ कॉमन आटम आयन मॉलिक्यूल हो, वो सामल उसलिए एपियर हो रहा है, तो सामल्टैनेस एक्यूलिबरियम पे चलते हैं, तो फर्स्ट हम एक्यूलिबरियम के बारे में कुछ बाते जानते हैं, कि एक्यूलिबरियम में फॉर्वर्वर्ड बैक्वर्ड रियक्शन जाती रहती है, और दोनों ही एक्यूल रहता है, तो तो ये दो equilibrium है, जो एक ही container में चल रही हैं, तो ये हमने container लिया, इस container में हम कहते हैं कि A जो है, वो break हुआ है B प्लस C में, और जो B है वो break हुआ है D और E में, ये दो है पार्ट और ये मैंने container में आपको draw करके बताया है, जिससे ये clear हो सके आपको कि दोनो equilibrium एक और दूसरे, दोनों में ही एक सार चल रहा है, तो जो equilibrium है, वो simultaneously एक ही container में work कर रहा है, तो दोनों equilibrium दूसरे को effect करेगा, क्योंकि दोनों में भी common है, तो first equilibrium में हम लोग मान लेते हैं कि जो A का content है, वो C है, शुरुवात reaction की नहीं होई है, तो हम zero मान सकते हैं, C में से X अगर खर्च हो गया, तो मान लीजिए B X बन जाएगा और C भी X बन जाएगा, तो दोनों ही X amount में form हो गए हैं, अब जब ये X amount में form हो जाएगा, तब ये second equilibrium start होगी, मतलब B form हो गया है, B में से, मैंने D और E को zero लिखा है, क्योंकि obvious है, अभी ये break जो हुआ है, वो breaking अभी शुरू नहीं हो, ये मान लीजिए, अब हम मानते हैं, कि इस X में से Y खर्च हो गया है, तो D जो है, वो Y बनेगा और जो E है, वो भी Y बनेगा, तो दोनों Y और Y break हो जाएंगे, तो यहाँ पे हमने देखा, कि C से इधर X बना है, और यहाँ पे जो X बना है, उसमें से break होके, Y का content गया है, और D और E जो है, वो Y Y amount में बन गया है, बट, जैसा मैंने side में एक container रखे आपको बताया हुआ है, कि जो दोनों ही equilibrium है, वो same container में है, तो यहाँ पे कोई partiality नहीं होगी, कि एक B first equilibrium का है, तो B second equilibrium का है, वहाँ B का concentration मतलब on whole, चाहें वो first का हो, या वो second का हो, जिसके चलते B के concentration दोनों में अलग-अलग नहीं हो सकते, जैसा यहाँ पे हमें denotion दिख रहा है, एक में X minus Y है, और again जो उपर है, वहाँ पे तो सिर्फ X ही लिखा हुआ है, तो इस सिर्फ X में से हमें Y को हटाना पड़ेगा, तो इस बात को मैं दुबारा कह रही हूँ, यहाँ पे हमने लिखा है कि X में से Y खर्च हुआ है, तो इसको यहाँ लिखते समय हमें Y को यहाँ से भी remove करना होगा, लेकिन हाँ, यह जरूर है कि ऐसा हम करके अगर लिख रहे हैं, इसका मतलब है कि जब दोनो equilibrium establish हो गए होंगी, मैं तब की condition लिख रहे हूँ, तो दोनों में ही यह add equilibrium की condition है, कि मान लिजे, दोनों में equilibrium establish होने के बाद, यह कुछ इस तरीके से हमें रिखेगा, तो दोनों में equilibrium establish हो गए है, तो B जो है, वो भी हमें X-Y दिख रहा है, उपवाले equilibrium में, और यहां जो second equilibrium है, उसमें भी यह X-Y content में ही रहेगा, तो दोनों ही हमारे पास X-Y में ही दिखने वाले हैं, चाहें A से आप B प्लस C पे चले जाएं, चाहें आप B से D प्लस E पे चले जाएं, दोनों में ही यह X-Y होगा, तो यह है simultaneous equilibrium मतलब, जब एक ही container में यहां कहें, दो equilibrium एक साथ simultaneously work कर रही हैं, और यहां पे दोनों equilibrium में, एक atom, molecule या iron common होगा, जिसके चलते वो एक दूसरे से link होगी, अभी दो अलग-लग equilibrium हो, तो फरक नहीं पढ़ रहा है, बट यह link है, यह साथ में भी चल रही हैं, और एक दूसरे से इने फरक भी पढ़ रहा है, तो यह जो link equilibrium है, यह link वाले case में ऐसा बिलकुल रहेगा, तो यह equilibrium link है यहां से, और हम कह सकते हैं, यह दूसरे को effect करेंगे, तो ऐसे equilibrium कहलाते हैं, simultaneous equilibrium, तो कुछ question पर चलते हैं, कुछ तरीका देखते हैं, कि हम इने कैसे लिखेंगे, तो जैसे कि, इसी में मैं कुछ इसे include कर रही हूँ, जैसे कि पहला equilibrium है, इसका equilibrium constant है k1, जो दूसर है, उसका equilibrium constant है k2, तो अगर मैं first equilibrium constant को लिखूँ, तो मैं उसे लिखूँगी, concentration of b, c, then concentration of a, इनकी values मैं put करूँ, यह हो जाएगा x minus y, इसका concentration x हमने लिखा है, यह है c minus x, वहीं पे k2, जो होगा, वो है d, दूसरा है e, divided by b, तो यह हो जाएगा y, दूसरा भी है y, divided by x minus y, अब यह हमें दो value मिल गई है, अब question जैसा होगा, वो हमसे जो भी चीज़े पूछ रहे होंगे, उसके according हमें k को use करना है, और final conclusion पर जाना है, फिर भी मैं आपको बता दू, normally numerical में वो क्या चाहते हैं, वो हमें x y का relation किसी तरह से मिल जाए, तो normally numerical में हम क्या करते हैं, k1 upon k2 निकाल लेते हैं, इससे क्या होगा, आप देख सकते हैं, divide करने पर x minus y eliminate हो जाएगा, तो यहां मिलेगा x upon c minus x, जब इससे हम divide करेंगे तो यह y square है, y square हमारे पास denominator में है, तो अगर हम देखें, अच्छा, divide करके कोई देख ले वाली है, x minus y, क्योंकि हम divide कर रहे हैं, तो divide की जग है, हम लोग क्या कर लें से multiply कर लें, जैसे cancel हो जाए, so k1 multiplied by k2, चले करके देखते हैं, x minus y और x, division करने पर वो square हो जाएगा, तो हम उसे avoid करना चाहें, अगर, क्योंकि numerical जैसा होगा, आप वो करेंगे, मैं सिर्फ एक pre condition द y, यह होगा, x minus y, तो यह ऐसा कुछ आया, इस x minus y को x minus y से हम cancel कर पाएंगे, और finally जो हमें मिलेगा, वो होगा, x y square, c minus x, और यह मिलके आजाएगा, k1 और k2, ऐसे कुछ value है, जो हमें मिलने वाली है, और ऐसा कुछ है, जो हमसे होने वाला है, तो यह मैंने सिर्फ यहाँ प और हाँ, अगर हमें लगे कि हाँ, कुछ एक conclusion हमें अच्छा मिल पाएगा, अगर हम इसे divide कर दें, तो आप k1 upon k2 को divide करके भी लिख सकते हैं, और वहाँ से भी conclusion ले सकते हैं, कि हमें जो value मिलनी हैं, जो आना है, तो एक और equilibrium देखते हैं, जो simultaneous होगा, उसमें देखते हैं, हम मान लीजे, A है, जो दे रहा है, B प्लस C, और एक D है, जो हमें दे रहा है, मान लीजे, C प्लस E, equilibrium जो है, वो दोनों ही, जो हमने back side पे देखा है, तो जो back side पे equilibrium है, उसमें common आप देख सकते हैं, कौन है, common है, यहाँ पे B, तो B जो content है, वो पहले product में appear हुआ है, जो यहाँ पे है, बट इस case में यहाँ reactant है, बट अभी मैंने कुछ change करा हुआ है, तो जो change है हमारे पास, वो कुछ ऐसा है, कि A से B प्लस C दिया है, और जो D है, उससे C प्लस E दिया है, तो यहाँ जो common है, वो दोनों product है, तो हलका स change में देखते हैं क्या होगा, तो यह हो जाएगा, मैं इसको दुबारा लिखने हैं थोड़ा सा distance के साथ, तो चलिए लिखते हैं से दुबारा, यहाँ मैं लिख देती हूँ, D C प्लस E, तो यह कुछ ऐसा हुआ, तो चलिए देखते हैं, अगर मैं concentration इसका let कर लो, यहाँ प अब की बार जो D है, वो common में नहीं है, D कुछ अलग है, तो जिसके चलते इसका concentration हम कुछ अलरड़ी ले के चल सकते हैं, हम कोई value ले सकते हैं, जो सा concentration होगा, तो चलिए A मान लेते हैं, यह शुरुआत में 0 है, यह 0 है, अब की बार हम कहेंगे, इस A में से Y content खर्च हो गया ह तो यह Y बनेगा और यह E बनेगा, अब हमें देखना यह है कि कौन से में हम किसको minus करेंगे, कौन add करेंगे, फरक है, last में मैंने एक को product रखा था, एक को reactant अपकी time मैंने दोनों को product में रखा हुआ है, तो simultaneous में जब दोनों product है तो आप देख रहे हैं, कि हम लोग container डौ कर लेते हैं, पहले एक, यहाँ पर जो A है, वो बना B, वो बना C, और यह यहाँ पर कोई वो नहीं है, लेकिन हाँ, दूसरा equilibrium चल रहा है, जिसमें E बन गया है, और जिसमें C बन गया है, तो यह इस तरह से link है, तो दोनों में कुछ ना कुछ link जरूर होगा, आपकी बार दोन यहाँ से X बना है, यहाँ से Y, तो total जो हो जाएगा, वो C का concentration हो जाएगा, X प्लस Y, तो यह हो जाएगा X प्लस Y, और यहाँ पे भी हो जाएगा X प्लस Y, तो दोनों में X प्लस Y है, देन आप एक लिएम constant लिख सकते हैं, फिर जैसा question आप से पूछ रहा होगा, आप उसके according इन्हें deal कर सकते हैं, तो चलिए एक दो question पे चलते हैं, जो already PYQ के हैं, जो अलग से हम कह सकते हैं कि questions में आ चुके हैं, तो यह है हमारे पास question, question number one, यह आ चुका है, J means 2019 में, यह simultaneous equilibrium है, और उसी का use करके हम इस question को कर सकते हैं, तो चलिए रेखते हैं, first, first है, A solid है, B gas, C gas, equilibrium constant KP1 कह दिया गया है, then second equilibrium है, D जो है solid, give C gas and E gas, तो हम लोगने इसे दूर दूर लिख लिख लिया है, जिससे हम relation जैसा पीछे लिख रहते हैं, वो लिख पाएं, यह X है और यह Y है, तो यह दो है हमारे पास, तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हमें पूछा जा रहा है, total pressure when both solid dissociates simultaneously is, तो दोनो simultaneously जब dissociate हो रहे हैं, that means दोनों एक साथ चल रहा है, equilibrium simultaneous है, और अब हमें total pressure बताना है, तो total pressure के लिए मैं आपको यह बात बता दूँ, जो हमारा aim है, मतलब आप एकदम से question के बारे में क्या सोचेंगे, P total बूछा गया है, इसका मतलब जितने भी gashes content है, उन सबका pressure, तो pressure of B plus, pressure of C plus, pressure of E, हमने A और D include नहीं कर रहा है, वो solid है, आप उसे ना लें, तो यह ऐसे ही रहेगा, दिन, अभी चलते हैं, जरा उस पे, कि हमें यह pressure मिलेंगे कैसे, और एन अड़ करके हम relation कैसे ला पाएंगे, और हाँ, जो relation है, वो X और Y में है, मतलब कहीं equilibrium constant से ही relate करना है, जैसा हमने last अपने उसमें बताया, कि यह equilibrium से relate करने के लिए पूछते हैं, तो चलिए देखते हैं, अगर हम let कर लें, हमसे कहां नहीं गया, हम एक let कर सकते हैं, जिससे आपको okay लगे, minus करते समय, तो अगर यह C है, यह 0 है, यह 0 है, C में से हम मान लें, कि P1 content गया है, या मैं कहें दूँ कि C जो उसका value था, उसमें से P1 content गया है, तो coefficients 1 है, तो यह P1 बनेगा और यह P1 बनेगा, then, इसको हम C1 लिख लेते हैं, मान लिजए, यह C2 था, यह C2 में से जो content गया है, वो P2 है, बाकि C2 के हमें जरुवत नहीं है, वो solid है, वो equilibrium में include भी नहीं होगा, बड़ हम लिख रहें, जिससे आपको समझाना easy रहें, otherwise, आप चाहें, तो P1, P2 लिख सकते हैं, बस, P2 content गया है, तो यह P2 बनेगा, और यह भी P2 बनेगा, अब बात आती है simultaneous की, जो हमने अभी previous में देखा, तो देखे common कौन है यहापे, आपको कौन सा common देख रहा है, जो common है, वो C है, तो C यहाँ पे common है, और वो product है, तो वो दोनों में सिर्फ बन रहा होगा, तो खर्च होने की बात नहीं होगी, जो भी बना होगा, वो total pressure दी रहा होगा, मैंने pressure के term में लिखा है, क्योंकि मुझे KP दिया गया है, तो C का pressure यहाँ से P2 है, तो जो total pressure C का होगा, वो हो जाएगा, P1 प्लस P2, तो मैं उन्हें दोनों तरफ include करना चाहूंगी, P1 प्लस P2, और मैं यहाँ पे भी include करूंगी, P1 प्लस P2, यह इतना application है, जो simultaneous का आपको यहाँ देना होगा, और उसके बाद ही question आप कर पाएंगे, तो यह हुआ simultaneous, अब हम इसकी मदद से K की value निकालते हैं, तो यहाँ K P1 जो है, क्योंकि P1 की term में है, इसले हम ऐसा लिख ले रहे हैं, तो concentration, यह मैं कहूं pressure, हम पहले product कर लेंगे, product में है C, C का pressure है, चल यह लिख देते हैं एक बार, pressure of C and pressure of B, pressure of C में है P1 plus P2, और pressure of B में है P1, दूसरा, pressure of 2 में अगर देखा जाएं, तो C का pressure आप देखेंगे, और pressure आप E का देखेंगे, pressure जब आप C का देख रहे हैं, तो यह फिर से देख रहा है, P1 plus P2 या P2 plus P1, और E का pressure आप देख रहे हैं, तो आपको दिख रहा है कि यह P2 आ रहा है, तो हमें KP की values मिली है, इसको हम equal to में लिख सकते हैं, X क्योंकि दिया गया है, इसको equal to में लिख सकते हैं, हम Y क्योंकि द प्रेशर according to हमारा ये reaction हमें समझ में आ रहा है यहां लिखा है वो है P1 वहीं पे हमें C का प्रेशर समझ में आ रहा है वो है P1 प्लस P2 then again अगर हम यहां से देखें तो E का प्रेशर है P2 और हाँ इस बात का ध्यान रखें कि आप P1 का प्रेशर दो बार आड नहीं करेंगे E का प्रेशर है P1 प्लस P2 ये दो बार आया है पर दो बार एड नहीं होगा equilibrium container में एक ही present होगा E का जो प्रेशर है वो है प्लस E का प्रेशर मैंने लिखा है P2 तो ये total मिला के मुझे मिल रहा है P1 प्लस P2 और दो दो बार आये हैं तो मैं इसको whole choice लिख देती हूँ अब देखते हैं किसके terms में मिलेगा X और Y की term में कैसे मिलेगा तो यहाँ पर हमने K1 मतलब इस equilibrium constant को conclude करा हुआ है हम देख सकते हैं तो एक ये equilibrium constant है हमारे पास इसे हटा देते हैं और एक नीचे है तो चलिए इसे अगले page पर लिखते हैं और देखते हैं कि हमाँ पास कैसे यह help मिल जाएगा या कैसे हमें पता चल जाएगा किसकी value क्या होगी तो अगर मैं इसे लिख हूँ तो देखते हैं परस्ट हमें यहाँ पे एक P1 और P2 की value प्लस दिख रहा है तो एक यह obvious term है कि हम सोचेंगे कि चलो K P1 और K P2 को add अगर के देखते हैं value मिलेगा X प्लस Y और जो मैंने यहाँ expression लिखा है उसके चलते हमें मिलेगा P1 P1 प्लस P2 प्लस यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है P2 P1 प्लस P2 यह हमें value मिला बस फर्दर आगे हमें mathematical conclusion ही देना है क्योंकि J का question है तो थोड़ा mathematical है यहाँ पे आपको एक relation चाहिए और बच्च प्लस P1 P2 प्लस P2 P1 प्लस P2 स्क्वार आपको यह clearly visible है कि यह property हो रही है P1 तोईस ओफ P1 P2 प्लस P2 स्क्वार और इसे आप लेख सकते हैं A प्लस B whole स्क्वार क्योंकि यहाँ P1 स्क्वार है P2 स्क्वार है प्लस 2 P1 P2 है तो जो हमें value मिल चुकी है X प्लस Y की वो यह है और अगर हम यहाँ से relate करें हम यहाँ से value निकालें तो हमें यहाँ से value मिल जाएगी जो हम second में लिखते हैं जो हमें value मिल रही है वो है P1 प्लस P2 whole square equal to X प्लस Y मैंने बस एक साथ लिखा है कोई change नहीं है और अगर मैं यहाँ से P1 प्लस P2 निकालूं तो आपको पता है अगर आ हमें value निकालनी है वो हमें दिख रहा है वो है twice of P1 प्लस P2 तो मैं इसको one mark करती हूँ जो मैंने conclusion निकाला है और मैं यहाँ कह रही हूँ कि यहाँ पे मैं one को use करके conclusion दोंगी तो P total हो जाएगा twice of कहा गया है P1 प्लस P2 जो हमने conclude करा और वो value आई है twice of X plus under root X plus Y तो यह है हमा हमारा answer थोड़ा सा calculated है calculated एक question है MCQ में ही आया है और काफी calculation include कर रहा है बट अगर आप simultaneous जानते हैं तो अभी हम लोग explain कर रहे हैं समय लग रहा है बट अगर आप चाहिए तो इसे काफी easily एक within a time frame complete कर पाएंगे तो यह था पहला question जो already हमारे उसमें आ चुका है paper में second पे move करते हैं तो यह है हमारा second question जो again simultaneous equilibrium पे ही है बट उतना जादा use नहीं है क्योंकि हम देख सकते हैं यह medical का paper यह मैं कहूँ medical का question है तो बहुत जादा extensive use नहीं करा है regress use नहीं करा है बट एक normal सा inclusion है अगर आपको नाम नहीं पता है तो आप देखे definitely question छोड़ेंगे कि यह कुछ अलग कह रहे हैं तो चलिए देखते हैं यहाँ पे कहा गया है two equilibrium एक यह बताई गई है और एक other one है are simultaneously maintained in our solution with our equilibrium constant of k1 and k2 the ratio of a to a b2 minus a plus और a b2 minus का ratio चाहिए that means जो हमें चाहिए वो है a plus और दूसरा नीचे होगा a b2 minus यह हमें चाहिए तो हमें इससे देखना होगा यह कैसे आएगा तो पहले चलिए equilibrium लिख लेते हैं पहला equilibrium है a b give a plus b minus k1 इसका constant कहा गया क्योंकि respectively है तो पहला इसका होगा और दूसरा इसका k1 की value आजाएगी a plus b minus divided by a b यह k1 हो गया देन सेकंड देखते हैं second equilibrium है a b plus b minus give a b 2 minus और यहाँ पर equilibrium constant अगर लिखें तो यह होगा a b 2 minus divided by a b और यह हो जाएगा b minus यह दो है जिसमें हमने इसको लिखा है k1 है और k2 है अब हमें देखना है कि यह a plus और b 2 minus किसमें आ रहा है तो अगर हम देखें तो a plus मुझे यहाँ पर involve देख रहा है और a b 2 minus only एक ही में involve है वह यहाँ numerator में है इन दो का divide चाहिए तो एक obvious आहीं है कि हमें दिख रहा है k1 और k2 को divide करना पड़ेगा वहां हमने add कर रहा था यहाँ division है तो k1 upon k2 अगर हम करें तो मैं यहाँ completely लिखूंगी तो चल यह कुछ help लेते हैं तो यह completely यहाँ पर include होगा अगर हम देखें तो यह हो जाएगा a plus b minus upon a b multiplied by क्योंकि यहाँ divide है तो हम ऐसा कह सकते हैं कि reciprocal करके multiply कर दिया गया है यह normal हमारा math का conclusion है यह सभी हम जानते हैं तो a b 2 और यह हो जाएगा a b और यहाँ हो जाएगा b minus तो यह दो हैं हमने a b 2 को नीचे लिख लिया है क्योंकि k2 divide करा है और वहाँ पूछा गया है divide करके और जो दूसरा है वो है a b जो numerator में गया है b minus जो numerator में गया है अब देखते हैं यहाँ पे क्या cancel होगा और कितना बचेगा पहला a b और a b cancel होता हुआ लग रहा है जिसके जलते जो conclusion हमें मिल रहा है वो इतना है k1 upon k2 हो जाएगा a plus b और b जो minus है यह हो जाएगा b minus का whole square divided by a b to minus बट हमसे ratio इसका पूछा जा रहा है तो हम थोड़ा से ऐसे arrange करेंगे जिससे हमें यह ratio मिल जाए तो इस ratio को जानने के लिए हम इसे थोड़ा सा और arrange करते हैं तो मैं यहाँ पे लिखूंगी a plus divided by a b to minus और इसे अगर हम arrange करें तो k1 और k2 तो ऐसा ही बना रहेगा पर जो b है उसको हमें denominator में लेके आना होगा तो b minus का whole square यह हमें relation मिल गया है और इस relation से हम देखते हैं कि अब option कौन सा सही है first option में कहा गया है directly proportional to b minus नहीं हम देख रहे हैं कि जो proportionality है वो पहले तो inversely है क्योंकि b denominator में आ रहा है और b square है b नहीं तो option गलत inversely to b minus b minus से inversely है पर b से नहीं है b square से है तो cross directly proportional to square of b तो square of b तो include करा है बट directly नहीं आएगा तो यह गलत next है inversely to the square of b यह okay है independent to definitely dependent है तो यह तो नहीं आएगा तो यह inversely proportional है जो यह ratio हमसे पूछा जा रहा है यह ratio inversely है b minus के square के तो यह है हमारा simultaneous equilibrium का एक और question जिसमें हमने देखा कि किस तरह से simultaneous को एक थोड़ा सा पुराना है क्योंकि बहुत recently में neat में appear नहीं है और मैं कहूं तो almost ना है कि आप simultaneous अभी ना देखें क्योंकि इतना जादा involved वो नहीं करते हैं बाकि यह पुराने question में है जो medical का ही एक entrance है question है बाकि हमने देखा यह jee के question में कि किस तरह से इसे include करके पूछे जा रहे है question तो final conclusion कि जो equilibrium constant है वो हमारा कैसा effect हो रहा है और क्या है तो यह है simultaneous equilibrium जिसमें दो equilibrium एक साथ चल रही होंगी कोई ए common atom आयन या molecule होगा जिससे concentration effect हो रहा होगा so that's all यह simultaneous है next में मिलेंगे जिसमें हम कुछ questions रहेंगे और आयने की किलम भी अब हम लोग start करेंगे so thank you for watching